दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं ने-ने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी क्यों आपके लिए जो भी पढ़ने वाले लोग होंगे आपका भाई हो आपकी बहन हो आपके घर में आपके बच्चे हो वो सभी किताबे जो है रिजिस्टर और किताबे हमेशा खरीदते होंगे चालिस पचास उपर काई एक रिजिस्टर आता है आज के टाइम पर तो यह बहुत ही फाइदे बंद बिजनस है इसके बारे मैं सारी जानकरी आपको देने जा रहा हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बताओंगा कि रिजिस्टर बनते कैसे हैं रिजिस्टर कापिया कैसे बनती हैं कौन-कौन सी मशीन चाहिए उसके बाद मैं बताओंगा उन मशीनों के रेट क्या है कितने की मशीन है और उसके बाद मैं आपको फोन नमबर दूँगा सारा खर्च यह किताबे बनाने के लिए सबसे पहले आपको रो मेटीरियल खईदना पड़ता है रो मेटीरियल की जो कीमत है वो मैं आपको बता देता हूँ यह आपको जिससे आप मशीन लेंगे वो ही आपको सारा रो मेटीरियल प्रोवाइड करा देगा अब इसके बाद में शुरू करते हैं किस तरीके से नोटबुक बनती है कौन कौन सी मशीन चाहिए देखिए नोटबुक बनाने के लिए आपको सबसे पहले वाइट वेपर को गत्ते के अंदर डालना है डालने के बाद में जिस तरह से आप देख सकते हैं इसमें पिन लगाई जाती है ये मशीन है इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये पिन लगाने के लिए मशीन का इस्तेमाल होता है ये मशीन कहीं तरह की आती हैं कुछ सस्ती आती हैं कुछ महेंगी आती हैं वो उसी हिसाब से काम करती है जैसे उनका rate होता है जैसे उनका size होता है अब आप देख सकते हैं इसमें pin लग चुकी है क्याम आप सब्सक्रादा स बच्रादा होता है всё है कर दो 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 fakta झाल झाल इतना काम को मशीन इससे क्या होता है इससे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता है बिलकुल जो नीचे की से तरफ आप देख पाएंगे यहाँ पे बिलकुल इकसार कर दिया जाता है प्लेन तो इस मशीन का इस्तेमाल होता है जिसमें नीचे रोलर होते है इस से एक्सार किया जाता है, इस तरीके से इसमें, किताभी ये जो डाल के सारी आव इसके बाद में जो चीज शुरू होती है व้ होगी इसके बाद में कटिंग की पहले आप देख लीजिए ध्यान से किस तरीके से इसे रोलर में डाल के थोड़ी दिर रखा जा रहा है कर दो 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 हो पको अपनल कि अ हम बाद को जिए कर दो कर दो दो कि को एक रहता हुआ हो वा जाख कर दो कि अरीर को अर्टन थार यह को कर दो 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 कर अब आती है बात यहां पे आप देख सकते हैं यह दूसरी में वही मशीन है उसकी जो पिछली साइड है यह बड़ी मशीन है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली साइड है उस पे अब इसे ले जाया जाएगा सारी किताबों को और यहां पे इन किताबों की कटिंग होगी जो raw material था वो तो जुका तो आगया हमने सिर्फ इसमें पिन लगाया है कागरे डाला है और अपना इसकी कटिंग कर देंगे हम और हमारा register बनके तैयार हो जाएगा तो देखते रहिए इस वीडियो को तो यहां पे आप देख सकते हैं किस तरीके से इकसार करके पहले इन्हें अंदर रखा गया यहां पे इनकी cutting शुरू होगी तो यह आप देख सकते हैं इन्होंने इस तरीके से इसे बिलकुल एकसार तरीके से रख लिया है अब यह इन्हें इस मशीन के अंदर डालेंगे और उपर एक blade होगा बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है जो एक बार में इसे काट देगा सारी की सारी किताब होगी तो यहाँ पर देखी किस तरीके से इन्हें निकाल के रख रहे हैं भी आप देखी अब इस तरीके से इन्हें रखा गया बिलकुल एकसार करके यह इन्होंने यह देखे यह blade चल गया यह आप देख सकते हैं पूरा बारी ब्लेड होता है ताकि एक सार एक बार में काटते हैं और हमारी किताब भी जो है कटके तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं यह काम हमारा हो गया complete हमारा register जो है बिलकुल बनके तयार हो चुका है अब हमें कुछ नहीं चाहिए, डारेक्ट हमें इसे बेचना है और कुछ नहीं करना रेजिस्टर बिल्कुल बनके तयार हो चुका है तो अब इसे थोड़ा सा यह इकसार करेगा जो फाल्तु की जहां जहां भी होगी उसे यह सही से ब्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं यह फिट से वही कर दा है यह देगे फाल्तु का सब कट हो गया बिल्कुल और हमारा रेजिस्टर बनके बिल्कुल तयार हो चुका है अगर आप हमारे चानल को पहनी बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दवाले जिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सुचना आपको प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पर